हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं फिन निफ्टी की one of the most safe weekly strategy. Well, यही सेम वीकली स्ट्रेटजी मैंने निफ्टी बैंक निफ्टी का ऑलरेडी इसकी वीडियो बना दी है, आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाके देख सकते हैं। वेल, ये काफी ज्यादा सेफ स्ट्रेटजी है बिकॉज हमें इसमें बहुत बड़ी रेंज मिल जाती है, जिसकी वजह से इसकी बहुत ज्यादा अच्छी आपको प्रोबेबिलिटी मिलती है and most of the time आप ये स्ट्रेटजी में प्रॉफिटेबल ही क्लोज करने वाले हैं। अब ये पूरी वीडियो में मैं सबसे पहले रूल्स बताऊंगा, उसके बाद इसका लॉजिक बताऊंगा, उसके बाद मैं आपको इसकी दो अलग-अलग सिचुएशंस दिखाऊंगा डिप्लॉय करके, एक प्रॉफिट की एक लॉस की, एंड उसके बाद मैं पूरा थर्टी वीक्स का ये बैक टेस्टेड डेटा दिखाऊंगा। वेल, तीस हफ्ते मैंने खुद मैनुअली बैक टेस्ट किया है एंड इसमें ना मैंने कुछ ऑब्जर्वेशंस भी किए हैं, तो उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होने वाले हैं, बिल्कुल भी वीडियो स्किप मत करिएगा। तो सबसे पहले देख लेते हैं रूल्स क्या हैं। वेल, ये हम फिन निफ्टी में ट्रेड करने वाले हैं, जिसमें आपको फिफ्टी रुपीज का call and put option sell करना है फोर लॉट्स। उसके बाद फोर्टी से फोर्टी फाइव रुपीज का कॉल एंड पुट ऑप्शन आपको बाय करना है फोर लॉट्स। इसका मतलब हो गया कि जिस भी स्ट्राइक प्राइस का आप call and put option sell कर रहे हैं, उससे एक strike price out of the money जाके आपको बाय करना है, और उसके बाद पच्चीस रुपए का आपको call and put option sell करना है फोर लॉट्स। अब ये एग्जैक्टली आपको फिफ्टी रुपीज ट्वेंटी फाइव रुपीज नहीं मिलने वाला, जो भी फिफ्टी रुपीज के नियरेस्ट होगा, जो भी ट्वेंटी फाइव रुपीज के नियरेस्ट होगा, वही आपको सेल करने हैं। एंट्री टाइम हमारा रहेगा इलेवन फिफ्टीन ए एम वेडनेसडे को। वेल, हमें मालूम ही है कि फिन निफ्टी की वीकली एक्सपायरी ट्यूसडे को होती है, तो उसके अगले ट्रेडिंग सेशन में वेडनेसडे को इलेवन फिफ्टीन पे हमें ट्रेड डालेंगे एंड एग्जिट होगा टू फिफ्टी पी एम ट्यूसडे को, बिकॉज ट्यूसडे की एक्सपायरी है। एडजस्टमेंट हमें इसमें कोई भी नहीं करनी, हम ये अपनी स्ट्रैटेजी डिप्लॉय कर देंगे। उसके बाद या तो हमारा इसमें लॉस हिट होगा, हम अपनी ट्रेड क्लोज कर देंगे, वरना एग्जैक्टली टू फिफ्टी पी एम पे ट्यूसडे तक हम अपनी ट्रेड होल्ड करेंगे एंड उसके बाद हम अपनी ट्रेड क्लोज करेंगे। अब इसका मैं एक बार आपको डिप्लॉय करके दिखाता हूं ताकि आपको फुल क्लियर हो जाएगा। सो, मैं आ गया हूं Algo Test के प्लेटफॉर्म पे। गाइस, अगर अभी तक आपने लॉग इन नहीं किया है, मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट जाके लॉग इन कर लीजिए। अब इसके सिमुलेटर सेक्शन में चलते हैं। अब जो पहला एग्जांपल मैं लेने वाला हूं वो है टेंथ ऑफ जुलाई की डिप्लॉयमेंट डेट है, जिसमें एक्सपायरी होगी सिक्सटीन्थ ऑफ जुलाई की, एंट्री टाइम इलेवन फिफ्टीन ए एम। अब गाइस इलेवन फिफ्टीन ए एम का बस यही रीजन है कि मार्केट थोड़ी सी सेटल हो जाती है ग्यारह बजे के बाद, इसीलिए हम ग्यारह बजे के बाद इसमें एंटर करते हैं। अब रूल्स के हिसाब से सबसे पहले पचास रुपए के आसपास का call and put option sell करना है। ये देखिए फिफ्टी फाइव का मिला, ये मैंने किया सेल, एंड उसके बाद उसका एक स्ट्राइक प्राइस दूर मतलब फोर्टी सिक्स पॉइंट फोर, ये मैं कर दूंगा बाई, एंड उसके बाद पच्चीस रुपए के आसपास ये देखिए ट्वेंटी सेवन पॉइंट टू, ये मैं कर दूंगा सेल। ये मैं आपको चार चार लॉट में दिखाता हूं बिकॉज मैं ये अज्यूम कर रहा हूं कि आपके पास साढ़े पांच लाख रुपए की कैपिटल है एंड उसके साथ ही आप ट्रेड करने वाले हैं ये स्ट्रेटजी। कॉल ऑप्शन में वापस फिफ्टी थ्री पॉइंट फाइव फाइव, ये फोर लॉट सेल, उसके बाद एक स्ट्राइक प्राइस दूर फोर्टी थ्री पॉइंट एट, ये फोर लॉट बाई, एंड ये ट्वेंटी थ्री पॉइंट एट फाइव, ये हम कर देंगे सेल फोर लॉट्स।
तो ये स्ट्रैटेजी हमारी कुछ ऐसी लगने वाली है। आप देख सकते हैं मैक्स प्रॉफिट हमारा है six thousand nine forty rupees, max loss हमारा अनलिमिटेड है, उसके बारे में भी मैं आपसे डिस्कस करूंगा। अप्रॉक्स मार्जिन हमारा फोर लाख थ्री थाउजेंड लग रहा है, बट यहाँ पे फिर भी हम साढ़े पांच लाख रुपए रखेंगे अगर आपको चार चार लॉट में ट्रेड करना है, ताकि अगर यहाँ पे थोड़ा ड्रॉडाउन फेज आ जाता है तो वो भी झेल लेगी मार्केट। एंड ब्रेक इवन आपके दिए हुए हैं 2.3 परसेंटेज नीचे की तरफ, 2.3 परसेंटेज ऊपर की तरफ। मैं यही बता रहा था ना, ब्रेक इवन आपको काफी अच्छे मिल जाते हैं। अब इस स्ट्रैटेजी में हमें कोई भी एडजस्टमेंट नहीं करनी, सिर्फ दो पॉसिबिलिटी है। अगर पूरे हफ्ते मार्केट यही ग्रीन टेंट के अंदर रहेगा, हम एग्जैक्टली 250 पे सिक्सटीन्थ ऑफ जुलाई को ट्यूसडे पे हम अपनी ट्रेड क्लोज कर देंगे। पहली सिचुएशन ये है। दूसरी सिचुएशन ये है कि अगर मान लो मार्केट ऊपर या नीचे की तरफ हमारे ब्रेक इवन के आसपास आता है, ऊपर की तरफ का ब्रेक इवन है 24,069, नीचे की तरफ का ब्रेक इवन है 22,981। अगर ब्रेक इवन के आसपास आता है, वेल एग्जैक्टली ब्रेक इवन पे नहीं, अगर मान लो 20-25 पॉइंट भी आसपास आता है, जैसे ये 24,069 का है ऊपर की तरफ, सो अगर ये 24,050 तक भी आता है, देन वहां पे तुरंत हम अपनी ट्रेड क्लोज कर देंगे, हम और ज्यादा वेट नहीं करेंगे इसमें। बस यही सिंपल सी स्ट्रैटेजी है। अब इसको मैं वन आवर करके फॉरवर्ड टेस्ट करता हूं एंड देखते हैं। Exactly two fifty, sixteen of July Tuesday का दिन हमें सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज मिल रहे हैं एंड अब हम यहाँ पे अपनी ट्रेड क्लोज कर देंगे। पूरे हफ्ते में मार्केट हमारे ब्रेक इवन पे आई नहीं, जिसकी वजह से हमें यहाँ पे अच्छा खासा पैसा बन गया है। अब ये थी एक प्रॉफिटेबल सिचुएशन। अब मैं आपको एक लॉस की सिचुएशन भी दिखा देता हूँ, बिकॉज कोई भी स्ट्रैटेजी होली ग्रेल नहीं होती, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि कोई स्ट्रैटेजी कभी आपको लॉस देगी नहीं, लॉस जरूर देगी, बट उस लॉस को कैसे हम कम से कम में काट सकते हैं वही डिसाइड करता है कि आप अच्छे ट्रेडर है या नहीं। अब इसको क्लोज करके एक लॉस की सिचुएशन देखते हैं। तो मैं डिप्लॉयमेंट डेट यहाँ पे लूंगा नाइनटीन्थ ऑफ जून की, जिसमें एक्सपायरी होगी ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून की एंड एंट्री टाइम वापस eleven fifteen A M. Okay, so ये फिफ्टी वन रुपीज का ये मैं कर दूंगा सेल फोर लॉट्स, 43.4 ये मैं करूंगा बाई फोर लॉट्स, उसके बाद ये 23.15 ये मैं करूंगा सेल फोर लॉट्स एंड वही कॉल ऑप्शन की तरफ भी ये 49.25 ये सेल फोर लॉट्स, उसके बाद 40.75 ये बाई फोर लॉट्स एंड उसके बाद ये 23.35 ये सेल फोर लॉट्स। तो अब वापस से ये स्ट्रैटेजी हमारी कुछ ऐसी बन चुकी है। देखिए नीचे की तरफ ब्रेक इवन है 2.8 परसेंटेज, ऊपर की तरफ ब्रेक इवन है 2.4 परसेंटेज। ओवरऑल पूरी इंफॉर्मेशन दी हुई है। अब इसको वापस फॉरवर्ड टेस्ट करते हैं एंड सेम चीज हमें करनी है बार बार। अगर ब्रेक इवन पे मार्केट आएगी हम अपनी ट्रेड क्लोज कर देंगे, वरना हम पूरे हफ्ते होल्ड करेंगे एंड 250 पे ट्यूसडे पे हम प्रॉफिट लेके निकल जाएंगे।
Exactly twelve thirty twenty fifth of June Tuesday का दिन मार्केट हमारे एग्जैक्टली ब्रेक इवन पे आ चुकी है एंड अब हम यहाँ पे अपनी ट्रेड क्लोज कर देंगे। हमें six thousand four twenty five rupees का लॉस हो रहा है। बस इतनी सी सिंपल सी स्ट्रेटजी है। जब भी आपके ब्रेक इवन पे आए तुरंत अपनी ट्रेड क्लोज कर दो, बिकॉज ना अब अगर आप यहाँ पे होप में आ जाएंगे कि व्हाट इफ मार्केट रिवर्स हो जाए, नीचे आ जाए, देन आपको वापस प्रॉफिट हो सकता है। बट आपको कॉइन का दूसरा पार्ट भी देखना है कि व्हाट इफ मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाती चली जाए, हमें वहां पे लॉस अनलिमिटेड हो सकता है एंड इतना लॉस हम लेने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है। इसीलिए जैसे ही मार्केट ब्रेक इवन पे आएगा हम अपनी ट्रेड क्लोज कर सकते हैं। अब गाइस इसमें ना एक और चीज आप कर सकते हैं, अगर मार्केट क्लोज होने से पहले कोई भी पर्टिकुलर दिन 3:30 से पहले आप देख लीजिए 3:15, 3:20 पे अगर आपको ऐसा लगता है कि मार्केट बहुत बड़ा गैप अप या गैप डाउन हो सकता है आपके अगेंस्ट, आपकी ट्रेड के अगेंस्ट, देन उस सिचुएशन में भी आप रिस्क मत लीजिएगा एंड आप अपनी ट्रेड क्लोज कर दीजिएगा। वेल, ये थोड़ा रेयर सिनेरियो होता है, लेकिन अगर कभी भी अगर आपको ऐसा लगता है देन आप ऐसा कर सकते हैं। या फिर अगर मार्केट में कोई ऐसी बहुत बड़ी न्यूज है या कोई इवेंट है, इलेक्शन है, बजट है, तो आप कोशिश करिए कि आप ट्रेड ना करिए, वो आपके लिए ज्यादा बेटर रहेगा। बिकॉज अगर न्यूज फैक्टर आ जाएगा मार्केट में देन मार्केट इधर उधर बहुत ज्यादा घूमती है एंड हमें आइडिया नहीं लग पाएगा कि मार्केट किस तरफ जाना चाहती है। अब ये है इस स्ट्रैटेजी का पूरा बैक टेस्टेड डेटा। ये सेकेंड ऑफ जनवरी 2024 से पूरा डेटा है। अब ना इसमें मैंने पूरा आपको डिटेल में बताया है। सबसे पहला कॉलम है डिप्लॉयमेंट डेट, मतलब कौन सी तारीख पे हम ये ट्रेड डिप्लॉय कर रहे हैं। उसके बाद है एक्सपायरी डेट, मतलब कौन सी एक्सपायरी है फिन निफ्टी की। उसके बाद है exit time, because entry time तो सभी स्ट्रेटजीज का सेम रहने वाला है 11:15 एम, लेकिन एग्जिट टाइम वेरी करेगा बिकॉज कुछ हफ्ते होंगे जब मार्केट ब्रेक इवन पे नहीं आएगी एंड हमारे ग्रीन टेंट में क्लोज होगी, लेकिन कुछ हफ्ते हमें लॉसेस भी हो सकते हैं बिकॉज ब्रेक इवन पे मार्केट आ जाएगी। तो अब जैसा आप देख सकते हैं सीरियल नंबर 1 से लेके सीरियल नंबर 6 तक, सिक्स ऑफ फरवरी तक मार्केट हमारे ब्रेक इवन पे आई नहीं, तो हमें 6 हफ्ते लगातार यहाँ पे बहुत अच्छा पैसा बना है। लेकिन उसके बाद सेवेंथ एंड एट्थ वीक यहाँ पे हमें लॉस हुआ था। सो ये था सीरियल नंबर 1 से लेके सीरियल नंबर 10 तक। उसके बाद ये डेटा है सीरियल नंबर 11 से लेके सीरियल नंबर 20 तक एंड उसके बाद ये है सीरियल नंबर 21 से लेके सीरियल नंबर 30 तक। गाइस अगर आपको चाहिए देन इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं ताकि आपको ये बाद में रेफर करने के लिए हेल्प हो जाए, बिकॉज जब आप बैक टेस्ट करेंगे तो मैंने बैक टेस्ट किया मैनुअली, उससे आप कंपेयर कर सकते हैं। तो ये मैं आपको वापस दिखा देता हूँ, सीरियल नंबर 1 से लेके सीरियल नंबर 10 तक, उसके बाद सीरियल नंबर 11 से लेके सीरियल नंबर 20 तक एंड उसके बाद सीरियल नंबर 21 से लेके सीरियल नंबर सीरियल नंबर 30 तक। एंड इसमें ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मई जो डिप्लॉयमेंट डेट है, फोर्थ ऑफ जून की एक्सपायरी, वो मैंने ट्रेड नहीं किया है बिकॉज वो इलेक्शन वीक था एंड मैं बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहता था, तो बस वो हफ्ता मैंने स्किप किया है इसमें। तो ये मैंने आपको पूरा 30 वीक्स का बैक टेस्ट दिखाया है।
अब जिसमें टोटल वीक्स हमने देखे हैं थर्टी, जिसमें प्रॉफिट है one lakh nineteen thousand five hundred and fifteen rupees, loss है sixty seven thousand eight fifty five rupees. So net profit है fifty one thousand six sixty rupees, जो हो जाता है ten percent profit of the capital, because capital हमारी यहाँ पे लगभग पांच लाख रुपए लग रही है फॉर फोर लॉट्स। अब गाइज ये पूरा डेटा है एंड हो सकता है शायद आपको ये लग रहा हो कि दस परसेंट प्रॉफिट तो थोड़ा कम है बिकॉज, अ, छह या सात महीने में आपको सिर्फ दस परसेंटेज का प्रॉफिट हुआ है। बट मैंने आपको एक बात स्टार्टिंग में ही बताई थी कि at the end of the video मैं आपको अपनी कुछ ऑब्जर्वेशन बताने वाला हूं जो आपको बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाली है। एंड क्योंकि अब आप वीडियो के एंड तक यहाँ पे टिके हुए थे अब तक, इसलिए मैं आपको बताऊंगा because you all deserve it. Well, जब मैंने खुद ये बैक टेस्ट किया पूरे थर्टी वीक्स का, मैंने इसमें एक चीज ऑब्जर्व की कि जब भी इसकी ब्रेक इवन रेंज छोटी है, टू टू परसेंटेज से कम है, मान लो वन पॉइंट सिक्स ऊपर की तरफ, वन पॉइंट सिक्स नीचे की तरफ, अगर जब भी वो ब्रेक इवन रेंज टू परसेंटेज से कम है, वहां पे उस हफ्ते में आपको हमेशा लॉस हुआ है। एंड जब भी टू परसेंटेज से ज्यादा की रेंज है, मोस्ट ऑफ द टाइम ये स्ट्रेटजी ने आपको प्रॉफिट दिया है। अ, बिकॉज ये जो मैं आपको सीरियल नंबर वन से लेके सीरियल नंबर सिक्स तक का हफ्ता दिखा रहा हूं, ये पूरे छह हफ्ते लगातार प्रॉफिट है, बिकॉज ये पूरे छह हफ्ते में ब्रेक इवन तीन तीन परसेंटेज की थी कम से कम, three percentage on the down side, three percentage on the upside. लेकिन जब हमें लॉस हुआ है, देख, अ, जैसे ये देखिए फोर्टीन, अ, सीरियल नंबर फोर्टीन से लेके सीरियल नंबर एटीन तक, ये जो हमें पांच हफ्ते लगातार लॉस हुआ है, इसमें ब्रेक इवन रेंज बहुत छोटी थी, one point five, one point five, one point seven, one point nine, mostly ये टू परसेंटेज से कम की थी, इसी वजह से हमें ये लॉस हुआ है। तो इस ऑब्जर्वेशन से आप ये फायदा ले सकते हैं कि आपने इसको डिप्लॉय करिए एंड ये ट्रेड डिप्लॉय करके जब भी उसकी ब्रेक इवन रेंज टू परसेंटेज से कम है, आप वो ट्रेड अवॉइड कर सकते हैं उस हफ्ते एंड आप कुछ और ट्रेड कर सकते हैं। एंड जब भी तीन परसेंटेज है या उससे ज्यादा है, आप वहां पे डेफिनेटली फिन निफ्टी में ये ट्रेड कर सकते हैं, यही सेम स्ट्रेटजी, इससे आपको बहुत ज्यादा अच्छा पैसा बनेगा। वेल, यही फायदा होता है खुद मैनुअली बैक टेस्ट करने का। एंड इसलिए मैं आपको हर बार वीडियो में बोलता हूं कि आप बस मेरी वीडियो मत देखिएगा, मेरी वीडियो देखने के बाद इससे आइडिया लीजिए एंड खुद फिर एल्गो प्लेटफॉर्म पे जाके उसको मैनुअली आप खुद बैक टेस्ट करिए, बिकॉज जब आप खुद बैक टेस्ट करेंगे बहुत सारे आइडियाज आपके दिमाग में आएंगे एंड उसमें आप कुछ नए नए ट्वीक्स भी लेके आ सकते हैं स्ट्रेटजी में, ताकि आप उस स्ट्रेटजी को प्रॉफिटेबल बना पाए। अब ये मैंने आपको पूरी स्ट्रेटजी दिखा दी है एंड इसमें ये मैंने ऑब्जर्व किया है कि जब भी ब्रेक इवन रेंज दो परसेंटेज से कम है, अगर वो हफ्ता हम अवॉइड करते देन हमारा प्रॉफिट परसेंटेज लगभग 25 से 30 परसेंट हो रहा है। सो ये चीज आप खुद एक बार बैक टेस्ट करिए, जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो मैंने आपको अपनी ऑब्जर्वेशन बताई है, उस चीज के साथ भी आप इसको बैक टेस्ट करके देखिए एंड आपको क्या रिजल्ट आता है मुझे आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। स्टॉक मार्केट में ना हजारों लाखों स्ट्रेटजीज हैं एंड आप खुद समझिए, मुझे खुद सारी की सारी स्ट्रेटजीज मैनुअली बैक टेस्ट करनी पड़ती है। मैं अभी फिलहाल रोज के पांच से छह घंटे देता हूं बैक टेस्ट के लिए, तो उतने टाइम में जितनी मैं बैक टेस्ट करके वीडियोस बना सकता हूं मैं बना रहा हूं, लेकिन उसके साथ साथ मुझे आपका भी सपोर्ट चाहिए। अब, अब जैसे मैंने ये वाली स्ट्रेटजी आपको बताई है, अब इस पे आप खुद अपने ट्वीक्स करिए एंड उसके बाद जो भी आपको लगता है कि इससे बेटर स्ट्रेटजी निकल के आई है वो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताइए या मेरे आप व्हाट्सएप नंबर पे बता सकते हैं, मैंने वो अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।
ताकि उस पर हम और डिस्कशन करेंगे एंड हम देखेंगे कि कैसे वो स्ट्रैटेजी को हम और ज्यादा प्रॉफिटेबल कर सकते हैं। सो, यही था इस पूरी स्ट्रैटेजी के बारे में। आई होप आपको ये स्ट्रैटेजी समझ आ गई हो एंड कुछ ना कुछ सीखने को आपको जरूर मिला हो ये वीडियो से। So thank you for watching the video with lots of patience. Let's meet in the next video then.